कि देखो मैं कोई एस्ट्रोनाट नहीं हूं लेकिन मैं आज बात करने वाला हूं मंगल ग्रह की क्योंकि स्पेस की वीडियो मेरे चैनल पे चलती है अब जादू सचाई हो जाएगी क्या मैं आपना 2 एकड का प्लॉट ले लूं मंगल पे इसके बारे में सवाल उठ रहे हैं Tech News में हर जगा यही है कि Mars पर Oxygen मिल गई, मिल गई, अच्छा, तो इसके बारें बात करने वाले हम, देखिए क्या होता है कि Mars का जो सर्फेस है, मंगल ग्रे, वो पृत्वी जैसा नहीं है, मतलब वहाँ पर जो atmosphere है वो पृत्वी जैसा नहीं है, जो gases nitrogen यहाँ पर है, और जो oxygen ह यहाँ पर बड़ी मात्रा में, यहाँ पर मिलती है प्रिथवी पे, वैसे वहाँ पर नहीं है, वहाँ पर 95% तो भाई CO2 देखने को मिलती है, फिर आरगन देखने को मिलती है, और मीथेन देखने को मिलती है, oxygen है वहाँ पर, लेकिन 0.16% है, जो कि भाई ना के बराबर है, वहाँ पर भी दो सीजन होते हैं, लाइक वहाँ पर विंटर आता है, फिर समर भी आता है, मुझा पूरा ऐसा होता है, जब विंटर होता है, तो हैमिस्पेर में जो CO2 है, वो जम जाती है, और बाद में फिर वो खुल जाती है, तो वहाँ पर जो चीजें होती आ रही है, अ और कम हो रही है और नासा सारे कारणों को देख चुका है जिससे oxygen कम और ज्यादा होती है और उन में से कोई भी वो कारण या वजए नहीं है जिससे वो oxygen बढ़ और घट रही है दैट मींस वहां का atmosphere बदल रहा है और वहां पर जैसे oxygen react कर रही है जैसे change हो रही है वो क्यों हो रही है इसके बारे में NASA के पास कोई भी जवाब अभी नहीं है वैसे इसकी बहुत सारी theories हैं और वो सारी ही theories fail हो रही है तो कुछ ना कुछ मंगर ग्रह पर ऐसा है जो oxygen को बढ़ा और घटा रहा है लेकिन इसके बारे में scientist को जानकारी नहीं है मेरे school में मैंने एक कहानी बढ़ी थी जहांपर मैंने एक वो fiction ही थी जहांपर कुछ aliens होते हैं जो मंगल ग्रह की धर्ती के नीचे रहते हैं और वाकई में मंगल ग्रह की धर्ती पर कुछ मात्रा में oxygen है लेकिन ऐसा कोई भी process अभी monitor नहीं किया गया है, देखा नहीं गया है, कि कोई भी धरती से oxygen निकल रहा है, स्पेक्ट्रमेटर या जो भी उनके instrument होते हैं, उनने सोचा वो खराब हो गया है, इसलिए वो oxygen के लिए गलत reading दे रहे हैं, जब check किया गया, तो ये पाया गया कि उनक 2.16% oxygen मार्स पर है, और molecular form में है, तो लेकिन इस तरीके से react कर रही है, जो उसने पहले कभी नहीं किया, और किस वज़ा से कर रही है वो oxygen react, इसके बारे में जानकारी, scientist के पास, या जो भी astronauts है, या space research में, जितने भी लोग NASA में लगे होया, उनके पास नहीं है, अब mangal ग्रह पर जीवन है या नहीं, इसके बारे में तो अभी हम कुछ कह नहीं सकते, 2020 में NASA और जितने भी बड़ी space की जो भी लोग तिगड़म भाज है, जो भी करते हैं सारी चीजें, वो fossils को ढूंडेंगे, और कुछ ऐसे अवशेश ढूंडेंगे mangal पर, फिर से, जिसे ये पता चल पाएगा कि क्या mangal ग्रह पर पहले कभी जीवन होता था, या यह जो oxygen के साथ खिलवार हो रहा है, आने वाले कल में क्या उस पर जीवन संभव हो पाएगा, या नहीं, आप क्या सोचते हैं इस चीज के बारे में, क्या जादू अपना plot खरीदने के लिए mangal को और निकूल ब जो कि आपको ethical hacker हिंदी में बना देंगे, बहुत ही अच्छी कुरसी संग को ट्राय करने चाहिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, बैल आइकन को प्रेस करें, मैं में तॉपसे एक लिए वीडियो में, thank you so much and good bye करना गाहिए.